हे एवरीवन कैसे हैं आप सभी लोग? होप करती हो आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और हम भी ठीक हैं।
बहुत ही अच्छी है हाँ।
मॉर्निंग का हो गया अभी गाइस साढ़े ग्यारह और मैं अपना काम बहुत दिन बाद लेके बैठी हूँ गाइस क्योंकि इस टाइम पे दीदी और भैया लोग आए हुए थे, आप लोगों को पता है, और मेरी हालत को इग्नोर मारना क्योंकि भी कल रात से मतलब परसों से मैंने बाल वाल नहीं खींचे हैं।
और मैं हूँ कायरा और मेरी छोटी बहन है टुक टुक मैं हूँ कायरा और ये कभी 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 और ये है धनवी। और हम लोग बहन बहन मैं बड़ी सिस्टर हूँ, ये मेरी बिग मैं बिग सिस्टर हूँ, ये स्मॉल सिस्टर है, बड़ी सिस्टर हूँ मेरी सेकंड सिस्टर है बिग स्माइली स्माइली
ठंडी की वजह से कुछ करने का मन ही नहीं करता है। और भैया लोग थे, दीदी लोग थी तो मैं कढ़ाई वाला काम बिल्कुल कर ही नहीं पाई और मेरा सारा काम पड़ा हुआ है, देख सकते हो। इधर का भी पूरा पड़ा हुआ है, एक कुर्ती भी रखी हुई है, उसको भी बनाना है, देखो कैसे क्या कर पाती हूँ।
मैंने बोला
चलिए ब्लॉग की शुरुआत कर दी, जितने भी न्यू आए थे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन के साथ में, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ब्लॉग अब बनी रही है, फिर पूरा दिन का हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ कढ़ाई, काफ़ी दिन से मैंने किया नहीं था गाइज़ और पता है लोग इतना बुरा भला मुझे बोल रहे हैं, मेरे ही आस पड़ोसी। ये नहीं देख रहे हैं मैं कितनी मेहनत कर रही हूँ गाइज़ यूट्यूब के साथ साथ मैं कढ़ाई भी करती हूँ, बच्चों को भी पढ़ाती हूँ। खुद के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा है, मैं भी बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ। इस तब मुझे रुपए मिल पाते हैं और उसमें भी लोगों को इतनी जलन हो रही है ना, और कि पूछो नहीं, पता इतना गलत सलत बोला जा रहा है मेरे बारे में कि मुझे इतना रोना आया है, मैं बहुत ज़्यादा रोई हूँ, सच में उनकी बातों से ही इतना मैं रोई हूँ। इतनी गलत ही बात बोल रहे हैं। ये जो मेरा वीडियो देख रहे होंगे ना आप लोग तो आपसे इतना ही कहना चाहती हूँ, किसी के बारे में इतना गलत मत बोलो। मैं बहुत ज़्यादा संघर्ष कर रही हूँ और मेरे बच्चे की बात सुनिएगा तो आपको खुद से खुद एहसास हो जाएगा।
फैमिली ठंडी होने के कारण दिन भर मैंने ब्लॉग नहीं शूट किया है, बस मैं बैठी रही हूँ, बैठी रही हूँ, बैठी रही हूँ। और आपको दिखाती हूँ, अभी अभी ज़्यादा गाइस ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, शाम का हुआ होगा बस साढ़े सात। और कोयरा दिखाती हूँ मैं आपको, ये देख सकते हैं आप लोग, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, इतनी धुंध इतनी धुंध गाइस, साढ़े सात बजे के ही टाइम इतनी ठंडी हो रही है ना मेरी तरफ। आप लोग देख सकते हो उधर के घर ही गायब हो गए हैं जैसे लग रहा है। इधर के कुछ कुछ घर बचे हैं, मुझे लगता है सुबह तक वो भी गायब ही हो जाएँगे। ऊपर देखो कितनी धुंध है, है ना, इतनी ठंडी है।
तो यहाँ पे मैं जा रही हूँ नीचे और देखती हूँ सभी लोग क्या कर रहे हैं। तो यहाँ पे सभी लोग बैठे टीवी देख रहे हैं रजाई में, बढ़िया से सभी हेलो कर रहे हैं, पापा कितने ध्यान से देख रहे हैं, है ना। फिर चलते हैं, दिखाते हैं पूजा क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है, भाभी क्या कर रही है, हम आप सभी को मिलवाते हैं। तो यहाँ आई मैं आ गई किचन में, तो पूजा बना रही थी गर्मा गर्म ब्रेड पकौड़े। तो किस किस का खाने का मन कर रहा है ब्रेड पकौड़े, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। और
बहुत ही अच्छी धनिया की चटनी भी पूजा ने बनाई है, वो भी हम दिखाएँगे आप लोगों को। और चलते हैं छोटी वाली बिट्टू से मिलते हैं और देखते हैं वो क्या कर रही है क्या नहीं। बिट्टू! बिट्टू!
बिट्टू को सोने का नहीं रोता नहीं। बिट्टू अभी समझ नहीं आ रहा है सोए कि रोए?
बिट्टू इधर! अरे वाह!
बिट्टू कह रही है मैं सोया या रोया?
क्या है? बिट्टू!
बिट्टू।
तो यहाँ पे पापा के लिए और मम्मी के लिए मैं लेके जा रही हूँ ब्रेड पकौड़े और चाय भी। तो जिस जिसको खाना है तो आ सकता है हमारे वहाँ ब्रेड पकौड़े चाय खाने के लिए। पूजा ने बनाए हैं बहुत ही टेस्टी और अभी अनिका को भी देंगे। तो ठंड की वजह से रजाई से कोई बाहर नहीं निकल रहा है और पूजा अंदर बना रही है। भाभी को जैसे मैंने आप लोगों को दिखाया ही है, अभी बिट्टू को भी दिखाया छोटी वाली, फिर अनिका से मिलवाएँगे। गाइस यहाँ पे अनिका पढ़ने जा रही है, टाइम हो गया है रात का, अभी साढ़े नौ बज गया है गाइस, और अभी टीवी देख रही थी। अनिका इधर।
गुड इवनिंग एवरीबॉडी तो मैं यहाँ पे पढ़ने जा रही हूँ और मैं करने जा रही हूँ अपने ट्यूशन का होमवर्क।
हम्म,
और सब बच्चे पढ़ा करो, क्योंकि आप पढ़ोगे तो आपका जो सपना है वो बन पाओगे और हाँ पूरा कर पाओगे, बन पाओ पूरा एक ही तो होता है।
पूरा कर पाओगे। हम्म हम्म
और और अपनी मम्मा की जो है बात माना करो, क्योंकि मम्मा जो कहती है आपके अच्छे के लिए कहती है, क्योंकि मेरी मम्मा जो है मैं उनकी बात मानती हूँ।
हम्म। ओह हम्म।
हाँ और आप लोग मेरे चैनल को क्यों नहीं लाइक करते हो? बताओ क्या लाइक करने से एटीएम से पैसे काट लेते हैं क्या पुलिस वाले?
<laughs>
लाइक क्या करो।
अच्छा तो चलिए अनिका को मैं थोड़ी देर पढ़ा देती हूँ, पहले ये होमवर्क करेगी फिर लर्न वन करेगी, है ना अनिका?
हाँ।
तो गाइस हम लोगों का नाश्ता हो गया, आज हमारे घर में यही बना था। आप लोग कहोगे बहुत ज्यादा ऑयली खाती हो, तो सच में मैं बहुत मना करती हूँ गाइस, लेकिन अब ये है ना कि अब अपने लिए मैं किसी का मन तो नहीं मार सकती। अब पापा का भी मन था, भाई का भी मन था, तो मैं उनका मन नहीं मार सकती, इस वजह से मैंने कहा ठीक है। तो चलिए एक एक मैंने खा लिया है ब्रेड पकौड़ा। अब मैं अनिका को पढ़ाऊंगी, तो अब मिल लूंगी सुबह आप लोगों को। बाहर निकलने वाला नहीं, नहीं तो आप खो जाएंगे क्योंकि इतनी धुंध पड़ रही है, अभी पूजा आई नहीं है। तो अच्छा मेरे ब्लॉग में अब आपको क्वालिटी कैसी लग रही है ये हमें जरूर बताना, और पहले के और इस इधर के वीडियो में कैसी क्वालिटी लगती है आप लोगों को ये हमें जरूर बताइएगा। ओके, फिर अभी के लिए गुड नाइट, मॉर्निंग में मिलते हैं।
तो गाइस मैं आपके, मैं अपने न्यू चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। और जो मेरे चैनल पे न्यू न्यू आए हैं, वो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक करिए। और ये बताइए कि आप लोग चैनल को लाइक क्यों नहीं करते हो? गुस्सा मेरे बहुत लगती है क्योंकि आप लोग लाइक नहीं करते हो, ना शेयर करते हो, ना कमेंट करते हो। क्योंकि मेरी मम्मा आप सभी के लिए इतनी मेहनत करती है ब्लॉग बनाने में अच्छे अच्छे। तो क्या आप लोग घर की चीज़ें नहीं देखते हो? आप लोग क्या बाहर बाहर की चीज़ें देखते हो? प्लीज़ मेरी मम्मा जो दिखाती है वो देखा करो। और मेरी मम्मा के वीडियो को बेल आइकन ज़रूर दबाया करो, क्योंकि मेरी मम्मा मेरे लिए इतना मेहनत करती है और आप सभी की भी मम्मा आपके लिए इतना मेहनत करती है। और मैं तो मन लगा के पढ़ती हूँ क्योंकि मेरी मम्मा इसी यूट्यूब से मेहनत करके मेरे स्कूल की और ट्यूशन की फ़ीस भरती है। तभी आप लोग कभी लाइक नहीं करते हो। लाइक किया करो तो मेरी मम्मा भी अच्छे अच्छे ब्लॉग लाएँगी और मैं भी अपने नेक्स्ट चैनल पे अच्छे अच्छे ब्लॉग लाऊँगी। मेरा भी एक चैनल है, एक मेरा भी मोबाइल है और मैं उसमें भी आपको अच्छे अच्छे चैनल दिखाऊँगी। मेरे चैनल का नेम है, मैं इस चैनल पे बताती हूँ जो मेरी मम्मा के नए नए चैनल पे आई हैं, वो ये चैनल को भी देखेंगे। मेरे दो चैनल है, एक है नेहा अनिका की दुनिया, इस पे मैं ब्लॉग बनाती हूँ। और ये जो यूपी Vlogger Neha Sharma वाला चैनल इसमें ये ना ना? यूपी Vlogger Neha Sharma वाला चैनल इस फ़ोन में है। दोनों चैनल देखा करिए, हम चैनल टाइम टाइम से भेजेंगे, आप सभी को अपलोड करेंगे। तब तक बाद में मिलते हैं आप सभी को, बाय बाय। तो गाइस अब रात हो चुकी है और हम हैं अपनी टेरिस पे। तो टेरिस पे हम लोग हैं। मैं तो आपको मौसम देख सकते हैं आप। उधर है मेरे चांदू मामा, मैं इनको मामा कहती हूँ, मेरे मामा हैं भी। तो मैं टेरिस पे हूँ, अब मैं जाऊंगी नीचे क्योंकि अब बनने जा रहा है नाइट का डिनर। तो फिर मैं आपको अपना डिनर दिखाऊंगी, फिर मैं उसके बाद मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट चैनल पे। तब तक के लिए बाय। और
तो यहाँ पे आप लोगों ने अनिका की बातें सुनी होंगी, ऐसा लगता है अनिका कितनी समझदार है ना। और उसने ये बोला कि मम्मा मेरी यूट्यूब से ही पैसे जो कमाती हूँ उसी से मुझे पढ़ाई करा रही हैं। मतलब यार इमोशनल हो जाती हूँ मैं उसकी बातें सुन के। और ये दो दिनों का ब्लॉग है गाइस, और होप करती हूँ कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा, अच्छा लगा होगा। अनिका की बातों को सुन के आप लोगों को मतलब कैसा लगा, मैं तो इमोशनल हो गई यार एडिटिंग करते हुए ही।
तो ये सारी चीज़ें हैं यार, बच्चा समझदार हो जाता है बचपने में ही जब उसके पिता नहीं होते हैं, ये बात माननी पड़ेगी सच में। वो अपने बचपन में ही इतनी समझदारी वाली बातें कर रही है। और शाम को कितना अच्छा लग रहा है, ठंड तो बहुत ही ज़्यादा है, कोई आपको दिखाई नहीं दे रहा है, बहुत कम ही लोग दिखाई दे रहे हैं, इक्का दुक्की लोग ही दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इतनी ठंड हो रही है। आप लोगों की तरफ़ कैसी ठंड हो रही है हमें ज़रूर बताना। इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छा लगा होगा। सभी को राधे राधे गाय।